नमस्कार, हमारे YouTube channel L N B electrical में आप सभी का स्वागत है। आज हम इस video में बात करने वाले हैं, जब आप मशीन्स के बारे में पढ़ रहे हैं या पढ़ रहे हैं पढ़ रहे होंगे मशीन्स के बारे में, चाहे वो एसी मशीन हो या डीसी मशीन, यदि आप electrical के फील्ड से जुड़े हैं तो आप मोटर, जनरेटर, अल्टरनेटर के बारे में पढ़े होंगे। तो इन सब जो जो मैं बता रहा हूं आपको, मोटर, जनरेटर, अल्टरनेटर, इसमें आपने सुना होगा rotor का इस्तेमाल किया जाता है। rotor दो इसका मेन पार्ट होता है, एक होता है rotor, एक होता है स्टेटर। तो आज मैं इस video में आपको ये कंसेप्ट क्लियर कर देने वाला हूं rotor के बारे में, कि rotor होता क्या है, कैसे काम करता है। rotor में भी छोटे-छोटे पार्ट्स होते हैं, उन्हें क्या बोलते हैं, rotor में भी वाइंडिंग होती है, कौन क्या बोलते हैं उन्हें, ठीक है। डीसी मोटर में किस प्रकार का rotor लगाया जाता है, एसी मोटर में किस प्रकार का rotor लगाया जाता है, डीसी जनरेटर में किस प्रकार का मोटर rotor लगाया जाता है, एसी जनरेटर या अल्टरनेटर में किस प्रकार का rotor लगाया जाता है। तो आज वीडियो, इस video में मैं आपको rotor का कंसेप्ट क्लियर कर दूँ और हंड्रेड परसेंट मैं आपसे कह सकता हूं कि ये इस वीडियो को देखने के बाद rotor का आपके मन में कोई सवाल नहीं रहेगा, और यदि रहे तो कृपया Comment करें। तो मैं बता रहा मैं बता रहा था rotor के बारे में। तो rotor का जितना भी कंसेप्ट मैं क्लियर करूंगा, सभी Practically कर कर आपको दिखाऊंगा कि किस भाग को क्या कहते हैं, कैसे बेयरिंग जुड़ा होता है, इसकी वाइंडिंग कैसे होती है, कितने प्रकार की होती है, ठीक है, सब मैं इस video में बताऊंगा, तो अंत तक वॉच करें। तो हम बात कर रहे थे rotor के बारे में। तो rotor यानी कि एक होता है rotor, एक होता है स्टेटर। स्टेटर के बारे हम दूसरे video में आपको बताएंगे, इस video में आपको rotor के बारे में बताएंगे, नहीं तो वीडियो ज्यादा लंबा हो जाएगा। तो rotor, rotor rotating, rotating part को rotor कहते हैं, ठीक है। किसी भी मशीन में, अभी हम मोटर, जनरेटर, अल्टरनेटर में नहीं गए हैं, एसी मशीन, डीसी मशीन में कुछ की बात नहीं कर रहे हैं, हम अभी सिर्फ rotor की बात कर रहे हैं। तो रोटेटिंग पार्ट को rotor कहते हैं।
रोटेटिंग पार्ट को rotor कहते हैं। अब थोड़ा मैं इसे समझने के लिए थोड़ा और एक चीज समझना होगा। ये देखिए एक स्टेटर है, ये स्टेटर है, ठीक है, ये एक स्टेटर है, ये एक स्टेटर है। ये स्टेटर की वाइंडिंग की गई है जिसे फील्ड वाइंडिंग कहा जाता है। ये यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होता है, यहाँ मैग्नेटिक फील्ड बनता है जब हम इन कॉइलों पर सप्लाई देते हैं, ठीक है। अब rotor इसके बीच में घूमता है कुछ इस प्रकार से, ठीक है। ये बेयरिंग के माध्यम से मैं अभी आपको बताऊंगा, मैं आपको बताऊंगा अभी इस प्रकार से इसके अंदर डला होता है और वो घूमता है, ठीक है। इस प्रकार से डला होता है और घूमता है ये rotor. तो दो मैग्नेट मोटर में जनरेट होता है, दो मैग्नेट बनता है, किसके किसके ऊपर? एक तो फील्ड कॉइल अपना एक मैग्नेट बना लेता है और एक rotor में भी वाइंडिंग होता है, rotor में भी स्ट्रिप डले होते हैं जो कि मैं आपको आगे बताऊंगा। उसके द्वारा दो मैग्नेट बनाया जाता है, एक rotor के ऊपर और एक फील्ड कोर के ऊपर। ये फील्ड कोर है, ये फील्ड कोर के ऊपर बनता है। तो हम बात कर रहे थे rotor को, रोटेटिंग पार्ट को rotor कहते हैं। और जैसा कि मैंने आपको अभी बताया कि rotor कैसे काम करता है, ठीक है। मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होता है जब हम फील्ड कॉइल पर सप्लाई देते हैं और वही मैग्नेटिक फील्ड लिंक करता है rotor के साथ और rotor में एक फोर्स लगाता है और rotor घूमने लगता है, ठीक है। तो rotor के ऊपर भी एक मैग्नेटिक फील्ड बनता है और इस फील्ड जो कोर है उसके ऊपर भी एक मैग्नेटिक फील्ड बनता है। तो rotor का, rotor का कोर ये हो गया, तो इसमें भी मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होता है, यानी कि मैग्नेटिक फील्ड इसमें भी बनता है। डीसी मोटर में आप कह सकते हैं कि जहां ई डीसी मोटर जब आप पढ़ रहे होंगे तो उसमें भी आप पढ़े होंगे rotor के बारे में, डीसी मोटर कम्यूटेटर बेस्ड, तो उसमें आपने पढ़ा होगा कि rotor में जहां ईएमएफ इंड्यूस्ड होता है वहां उस, उसको हम rotor कहते हैं, और जहां मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होता है, मैग्नेटिक फील्ड, उससे उस जगह को हम फील्ड कोर, फील्ड कॉइल के द्वारा मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होता है और rotor में ईएमएफ जनरेट होता है। तो rotor मेनली, rotor को तो बहुत सारे हिस्सों में बांटा गया है, उसके आकार के आधार पर कैसा rotor है, स्लिप रिंग लगा हुआ है, कम्यूटेटर लगा हुआ है। तो rotor को मेनली टाइप्स इसका जो है टू टाइप्स का rotor होता है मेनली। जब आप सिंक्रोनस मोटर, आगे जब आप synchronous motor, induction motor motor के बारे में बताऊंगा तो वो सब आपका कंसेप्ट क्लियर होगा कि कितने प्रकार का rotor होता है, ठीक है। लेकिन अभी मैं मेनली आपको दो टाइप्स का rotor बताऊंगा जिससे आपको बहुत कुछ पता चल जाएगा rotor के बारे में। एक होता है वाउंड rotor, वाउंड rotor, एक होता है स्क्वायरल, स्क्वायरल केज rotor. अब आप बताइए, बोलिएगा कि वाउंड rotor हमको कहाँ देखने को मिलेगा? तो वाउंड rotor आपको, rotor आपको दिखने को मिलेगा जो आप ड्रिल मशीन है ना, ड्रिल मशीन, ड्रिल मशीन को आप जब खोलकर देखेंगे तो आपको वाउंड rotor मिलेगा। जब आप कटर होता है ना, जिससे मार्बल उर्बल की कटिंग की जाती है, कटर में आपको वो मिलेगा देखने को, ठीक है। और भी बहुत सारे चीजों में दिखे, दिखने को मिलेगा, मैं अभी दो ही बताया। अब स्क्वायरल केज rotor क्या होता है वो भी मैं बताऊंगा। तो squirrel cage rotor, squirrel cage rotor आपको कहाँ दिखने को मिलेगा? सभी इंडक्शन मोटर में, इंडक्शन मोटर में, यानी कि आपको जो घर में जो पंप लगा हो रहा है, मोटर लगा होता है ना, वो सभी इंडक्शन मोटर होते हैं। तो सभी इंडक्शन मोटर में आपको स्क्वायरल केज rotor दिखने को मिलेगा, ठीक है। अब मैं सबसे पहले वाउंड rotor को पकड़ूंगा। वाउंड rotor क्या है? तो वाउंड rotor का यूज कहाँ कहाँ किया जाता है? वाउंड rotor का यूज आपको एसी मशीन, एसी मशीन और डीसी मशीन, डीसी मशीन दोनों में किया जाता है वाउंड rotor का। लेकिन एक समानता है, कौन सा वाउंड rotor हम एसी मोटर, एसी मशीन में इस्तेमाल करेंगे, यानी कि एसी मोटर में और डीसी मोटर में। तो आप देख पा रहे होंगे ये इसी को कहा जाता है वाउंड rotor. ये मैं अभी वाइंडिंग को ओपन कर कर रखा हूं क्योंकि मैं इसे वाइंडिंग करने वाला था। वाइंडिंग कर कर भी आपको दिखाऊंगा कि इसे कैसे वाइंडिंग की जाती है, लेकिन फिलहाल मैं इस वीडियो में आपको बता रहा हूं rotor के बारे में। तो इस सब, ये सब स्लॉट है। बात को हमारा बहुत ही ध्यान से सुनिएगा। वाउंड rotor में हम बता रहे हैं ये सभी स्लॉट्स हैं, इन्हीं स्लॉट्सों में वायर को यानी कंडक्टर वायर की कॉयल को डाला जाता है, ठीक है। ये सभी स्लॉट्स हैं।
नंबर ऑफ़ स्लॉट्स यदि आपसे कोई पूछे, नंबर ऑफ़ स्लॉट्स स्लॉट्स तो ये जितने स्लॉट होंगे ना, एक, दो, तीन, चार, तो उसको काउंट करके आप लिख दीजिएगा, वही नंबर ऑफ़ स्लॉट हो जाएगा। अब यदि आपको इसमें पिच कोई पूछे, पिच पिच जब आप वाइंडिंग करेंगे तब आपको ये चीज समझ में आएगा। पिच पूछे तो बात का मतलब एक कॉयल है हमारा इस वाले इस वाले स्लॉट में और एक है इस वाले स्लॉट में, तो कितना हो गया, एक दो तीन चार, मतलब एक चार का स्लॉट है, ठीक है, एक चार का स्लॉट है। यदि आपसे स्लॉट है, सॉरी पिच है, पिच एक चार है, एक एक दो तीन चार, मतलब एक कॉयल इस प्रकार से वाइंडिंग किया गया है, ठीक है। तो पिच बताएँगे, ये जब आप वाइंडिंग के बारे में पढ़ेंगे ना तब आपको ये बात पता चलेगा, समझ में आएगा जब आप Practically करेंगे। अब देखिए ये तो rotor में जो बीच में देखिए एक रॉड डाला हुआ है ना, इस छोर से लेकर इस छोर तक एक रॉड डाला गया है, इस रॉड को कहा जाता है शाफ्ट। कोई भी rotor हो, जो बीच में रॉड डाला जाता है लंबी वाली, उसे बोला जाता है शाफ्ट। अब शाफ्ट में देखिए इस पॉइंट पर, इस पॉइंट को इतना खाली छोड़ा गया है, ये बेयरिंग इंजेक्ट कर जब किया जाता है, बेयरिंग को जब डाला जाता है तो इस जगह पर वो बेयरिंग को फंसाने के लिए इस जगह को छोड़ा गया है, ठीक है। तभी तो शाफ्ट ऐसे घूमेगा rotor के अंदर, स्टेटर के अंदर शाफ्ट घूमेगा तो rotor भी घूमेगा, ठीक है। अब ये तो हो गया, यहाँ बेयरिंग लग गया। अब देखिए यहाँ जो इंसुलेटेड किया गया है, इंसुलेटेड इसलिए यहाँ किया गया है, इंसुलेटेड यहाँ से लेकर यहाँ तक किया गया है, यहाँ इसलिए किया गया है क्योंकि इसमें वाइंडिंग जब चढ़ इसके ऊपर चढ़ाया जाएगा तो इसलिए डायरेक्ट कोर में ना सटे, इसीलिए इस ये इस सब में कंडक्टर डाले गए हैं। मतलब जब कंडक्टर को डाला जाए तो शॉर्ट ना हो जाए इस कोर के साथ, इसलिए इसे इंसुलेटेड किया गया है। बेकालाइट और अलग भी मटेरियल होते हैं, इसकी देखिए इंसुलेशन किया गया है ताकि वायर डायरेक्ट कोर पे ना सटे। और इसके अंदर जब भी वाइंडिंग की जाती है ना, तो इंसुलेशन पेपर डाल दिया जाता है। इसके अंदर तो डाल देंगे, इसके ऊपर तो हम नहीं लगा सकते हैं ना, इंसुलेशन पेपर लगाने का कोई जगह नहीं है। इसीलिए जब भी कंपनी इसे तैयार करती है तब इसे इंसुलेटेड कर देती है, कुछ केमिकल या बेकालाइट की पतली परत डालकर, ठीक है। अब देखिए ये भी इंसुलेटेड किया गया है। अब ये जो कम्यूट, इसको बोला जाता है कम्यूटेटर, ये होता है कम्यूटेटर। कम्यूटेटर आपको सभी डीसी मशीन्स में जो rotor लगे होते हैं डीसी मशीन में, ठीक है, उसमें आपको दिखने को मिलेंगे कम्यूटेटर। तो यानी कि आपको rotor देखने से ही पता चल जाएगा कि वो एसी मशीन का है या डीसी मशीन का है, डीसी मोटर का है या एसी मोटर का है। कैसे समझ में आएगा? ये कम्यूटेटर बेस्ड जिसमें रहेगा वो डीसी मोटर होगा, और जिसमें स्लिप रिंग, स्लिप रिंग क्या होता है? स्लिप रिंग चूड़ी नुमा गोल गोल लगा होता है कॉपर का, उसी के द्वारा कार्बन ब्रुश लगे होते हैं। इसमें क्या होता है? कम्यूटेटर है ये, ये कम्यूटेटर सेगमेंट है, सभी अलग अलग सेगमेंट है, ठीक है। Segment one two three four five six, सभी अलग अलग सेगमेंट है। सेगमेंट में इस प्रकार से कार्बन ब्रुश लगा होता है और सप्लाई देते या लेते हैं। तो rotor में सप्लाई, हम अभी मोटर और जनरेटर के बारे में नहीं जा रहे हैं, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। सप्लाई दी या ली जाती है, सप्लाई इन या आउट की जाती है, वो मोटर और जनरेटर पर डिपेंड करेगा किसमें इन होगा किसमें आउट होगा। तो मोटर rotor में सप्लाई दी या ली जाती है कम्यूटेटर, कम्यूटेटर या स्लिप रिंग्स के माध्यम से, स्लिप रिंग्स के माध्यम से सप्लाई दी या ली जाती है। तो ये कम्यूटेटर है, यानी कि डीसी, डीसी मशीन्स में ही कम्यूटेटर का प्रयोग किया जाता है rotor में, और एसी मशीन्स में स्लिप रिंग्स का, ठीक है। अब देखिए ये इसलिए यहाँ कनेक्शन होगा, जितने भी कॉयल हैं, जितने भी कॉयल के जो एक कॉयल के दो छोर होंगे तो एक छोर यहाँ लगेगा, एक छोर यहाँ लगेगा। इसका भी मैं आपको कनेक्शन बताऊंगा जब करूंगा, ठीक है। अभी मैं rotor के बारे में बता रहा हूँ, वाइंडिंग पर नहीं गया। तो इस प्रकार से वाइंडिंग की जाती है और कनेक्शन इस प्रकार से होता है, और इस प्रकार से कार्बन इसमें अटैच होता है, लगा होता है। अब दूसरी तरफ आप देखेंगे ये वाइंडिंग से भरा होता है, तो ये जो वाइंडिंग यहाँ से यहाँ से घूमेगा तो इस वाइंड, ये वाइंडिंग जैसे इस शाफ्ट में ना सटे, इसीलिए देखिए यहाँ भी इंसुलेटेड किया गया है, ये ग्लास का इंसुलेशन किया गया है इस जगह पर, ठीक है, ताकि ना सटे। अब आगे देख रहे होंगे आप ये थोड़ा जैसे गियर का पार्ट होता है वैसे बनाया बनाया गया है। इस जगह पर एल्यूमिनियम का फैन डला होता है जो rotor को कूलिंग करता है, ठीक है। फैन जब ये घूमता है तो फैन भी घूमेगा तो कूलिंग होते रहेगा। अब ये जो आगे का थोड़ा सा शाफ्ट निकला गया है ये बेयरिंग के लिए है, तभी तो दोनों छोर पर बेयरिंग लगेगा, तभी तो जब मैग्नेटिक फील्ड इसको ताकत लगाएगा यानी कि फोर्स लगाएगा तो ये घूमने लगेगा, ठीक है। तो वाउंड rotor का इस्तेमाल एसी मशीन्स में भी डीसी मशीन्स में भी होता है। कम्यूटेटर बेस्ड का होता है डीसी मशीन में, स्लिप रिंग बेस्ड का होता है एसी मशीन्स में। अब हम बात कर रहे हैं स्क्वायरल केज rotor के बारे में। स्क्वायरल केज rotor क्या है? तो देखिए एक स्क्वायरल केज rotor हमारे सामने है। ये हम आपको कहाँ बोले, इंडक्शन मोटर, यानी कि घर में जो मोटर लगा गया है उसमें आपको ये दिखेगा। तो वाउंड rotor में तो हमने देखा कि इसको शाफ्ट कहा जाता है, तो इसमें भी इसे शाफ्ट कहा जाता है। इस पॉइंट से लेकर इस पॉइंट को शाफ्ट डला होता है। ये शाफ्ट जब घिस जाता है, जब मशीन बहुत दिनों तक चलती है तो ये शाफ्ट चेंज भी होता है, ठीक है। देखिए ये शाफ्ट थोड़ा थोड़ा इधर घिस गया है तो वो चेंज भी हो सकता है, इसे ठोक कर निकाल निकाला जा सकता है। अब देखिए उस इस rotor में तो हमने आपको बताया कि वाइंडिंग की जाती है, ठीक है, कम्यूटेटर लगा होता है, लेकिन इस इस वाले जो जब आप स्क्वायरल केज में जाएंगे तो आपको कम्यूटेटर कम्यूटेटर भी नहीं दिखेगा और आपको नहीं दिखेगा वाइंडिंग्स। तो वाइंडिंग्स क्या है, इसमें वाइंडिंग्स नहीं है, वाइंडिंग्स नहीं है, लेकिन वाइंडिंग्स की तरह बिहेव करने के लिए वाइंडिंग जैसे वाइंडिंग रहेगा तभी तो ये उसके तरह बिहेव करेगा। तो वाइंडिंग नहीं है, लेकिन इसमें आप देख पा रहे होंगे तिरछी तिरछी जो वाइट वाइट देख रहे होंगे आप, ठीक है, डाली गई, ये कंडक्टर डाली गई है। ये कंडक्टर कौन सी कंडक्टर डाली जाती है, ये एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम इसमें एल्यूमिनियम डाला गया है या कॉपर, कॉपर की स्ट्रिप इसमें डाल दी जाती है। जब ये मैन्युफैक्चर की जाती है तभी इसके अंदर डाल दी जाती है, जो वाइंडिंग की तरह ही बिहेव करता है। वो मैं बताऊंगा आपको जब सिंक्रोनस मोटर इंडक्शन मोटर के बारे में पढ़ाऊंगा तब आपको मैं बताऊंगा उसमें क्या है। तो देखिए ये शॉर्ट सर्किट, एक शॉर्ट सर्किट बनाया जाता है, यानी कि ये कंडक्टर है ना, देखिए ये शॉर्ट है, पूरा शॉर्ट है, जितने भी कंडक्टर का एक छोर शॉर्ट है और इधर भी एक छोर छोर शॉर्ट है, ठीक है, है। तो ये कंडक्टर शॉर्ट सर्किट किया जाता है और इसी प्रकार ये कार्य करता है। तो स्क्वायरल केज रो, rotor को भी मैं आपको समझा पाया। और ये शॉर्ट सर्किट से इंडक्शन मोटर में जब इंडक्शन होता है तभी ये काम करने लगता है। तो मैं आशा करता हूँ कि आपको इस video में rotor के बारे में समझा पाया। और यदि आपके मन में अभी भी कोई सवाल है तो कृपया Comment करें।
Comment करें, ठीक है। धन्यवाद। और एक बात मैं आपको बताना भूल गया था, जो मुझे याद आया अभी। ये जो rotor है ना दोनों, ये rotor का यदि आपसे कोई स्टेक पूछ दे, स्टेक की rotor स्टेक क्या है, तो rotor का इस, इस पॉइंट से इस पॉइंट तक जो होता है मेजर, ये स्टेक की मेजर होती है। इसका स्टेक इस पॉइंट से इस पॉइंट तक हम मेजर करेंगे, ये स्टेक हो गया। और इस rotor का स्टेक ये, यानी कि कोर का जो ये कोर का स्टेक है, rotor स्टेक कहा जाता है इसको। इस पॉइंट से इस पॉइंट से इस पॉइंट से इस पॉइंट तक हम मेजर करते हैं, इस पॉइंट से इस पॉइंट तक हम मेजर करते हैं। धन्यवाद।